जै स्रीक्रिष्णा रधे रधे आईए सुनते हैं भाद्रपद पुर्मा दोहजार चोवीश कव है शोमुहर पूजा भी थे पुर्मा को बेहद महत्व पूर्मा ना गया है कहते हैं साल की समस्त पुर्मा पर देव पूजन किया जाता है लेकिन भाद्रपद की पुर्मा पित्रों को भी समझ भी थे क्योंकि भाद्रपद महा की पुर्मा देथी से पित्रपच की सुरुवात होती है इसका समापन शर्व पित्र अमावश्या पर होता है भादो के पूर्मा पर सत्य नारायर भग्मार और चन्द्रमा मालच्मी की उपासना से जीवन में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती वो ही पित्रों का स्राथ कर्म करने पर मानसिक, आर्थिक और सारी कूप से लाव मिलता है जाने भाद्रपद पुर्मा दो हज़ाच चॉबिश में कम मनाई जाएगी भाद्रपद पुर्मा सत्रह अठारा सितंबर दो दिन रहेगी 18 सितंबर से पित्रपच शुरू हो जाएंगे इसी दिल पहला स्राथ किया जाएगा पूरिमापर जो लोग सतिनार एड़क था लच्वी पूजन और चद्रमा की पूजा करते हैं वो 17 सितंबर को ब्रट करें वही पूरिमापर का स्नानदा 18 सितंबर को उधिया तित्थी पर करें भाद्र पूरिमापर की शुरुवाद 17 सितंबर 2024 सुबह 11 वज के 44 मिनट शुरूगी और इसका समापन 18 सितंबर 2024 को सुबह 8 वज के 4 मिनट पर होगा भाद्र पूरिमापर असनानदान का मोहोड अस्नान्दान मोहोट, शुब़ चार बज को 33 मिनट से, सुब़ पास बज को 20 मिनट, 18 सितमबर को सतिनारायभागवान की पूजा का मोहोट, शुब़ नौ बज के 11 मिनट से, दोब बंढ इक बज को 33 मिनट तर, जंद्रोडे समें सामचे बज को 30 मिनट लश्मी जी की पूजा रात 11 बज के 52 मिनट पर रात 12 बज के 49 मिनट 18 सितम्बर भाद्रपद पर शुक्षईयो भादो की पूर्मा पर 17 सितम्बर को रवियो शुबश 6 बज के 7 मिनट से दोपहर 1 बज कर 33 मिनट तक रहेगा वहीं इस दिन धृतियो भी सुबसात वर कर 48 मिनट तक रहेगा भाद्रपद पूर्मा पर क्या करें? मानेता है कि पूर्मा के दिन पीपल में मालच्मी का वाश होता है इस दिन पीपल के बिरिच की पूजा और परिक्रमा करने से साध्यक पर महालच्मी की क्रिपा हमेशा बनी रहती है और धन संपत्ती में भीधी होती है फादो की पूर्मा पर रिशियों के नाम से दान पुन्य भी करें क्योंकि इस दिल रिशियों का शराद किया जाता है इसी परिवान में खुसा हाली आती है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बिल नोटिफिकेशन और बस ट्रेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुत सके धन्यवाद